बजन नब्बे इसमें से हम देख रहे हैं और जिस दृष्टी कोन से हम देख रहे हैं वो ये है कि हर एक आदमी को प्रभू ने जीवन जीने का मौका दिया है हम सब को प्रभू ने सब लोगों को सिरफ इस मसीही लोगों को नहीं लेकिन सब लोगों को परमेश्वर ने बहुत खूबसूरत तोफा दिया है जिसमें उसने भेदभाव नहीं किया, सब को जीवन दिया है और हमारे लिए हमारी जिन्दगी परमेश्वर का बहुत बड़ा तोफा है कि उसने हमें इस धर्ती पर जो उसने बनाई और उसने हमें बनाया अपने स्वरूप में और हमें जिन्दगी दी है और जीवन अपने आप में परमेशा का बहुत बड़ा डान है लेकिन किस तरह की जिंदगी को कामियाब कहा जाता है सब लोगों की जिंदगी कामियाब नहीं होती सब लोगों की जिंदगी धन्य नहीं होती या जिस प्रकार सामने लिखाए कि एक अच्छी तरह से साधारन भाशा में एक अच्छी तरह से जिन्दगी जो जीते हैं वो जिन्दगी कैसी होती है What kind of a life is a life well lived? किस प्रकार का जीवन जो है वो एक अच्छा जीवन होता है परमेशवर के लोग भी जो परमेशवर के लोग हैं जो येशु पे विश्वास करते हैं वो सब के सब लोग भी अपने जीवन का पूरा पूरा फाइदा उठाते हैं प्रमेशवर के कामों को करने के लिए, प्रमेशवर के साथ अपने रिष्टे को मजबूत बनाये रखने के लिए आसारे होते हैं अफसोस की बात है ऐसा नहीं है प्रमेशवर ने हम सब को, दुनिया में सब को जीवन दिया है और विश्वासी लोगों को उसने अनंत जीवन का दान दिया है और जब तक हम इस धर्ती पर हैं अपनी जिन्दगी के साथ हम क्या करते हैं बहुत बार बहुत से साल हम वेस्ट कर देते हैं बहुत समय हम वेस्ट कर देते हैं मैंने अपनी जिन्दगी में इस बात को लेके मैं आप सब के सामने कह सकता हूँ बहुत से ऐसे ऐसे काम है मेरी आत्मा की भलाई के लिए जिनको मैं बहुत पहले कर सकता था लेकिन मैंने नहीं किया मैं सिर्फ अपने उध्धार के उसमें खुश रहा या मैं ढीला रहा, मैं कमजोर रहा, मैं सुस्त रहा मैं बहाने बाजी करता रहा, मैं आगे आगे टालता रहा मैंने खुद अपनी जिन्दगी में ऐसा किया है और हम सब करते हैं कि अपने जिन्दगी को आगे बढ़ने के लिए प्रभु में, मसी में आगे बढ़ने के लिए हम जितनी आग्याकारिता कर सकते हैं जितना सरेंडर, जितना समर्पन हम अपने जीवन का प्रभु के लिए कर सकते हैं हम नहीं करते हैं, बहुत समय बर्बाद कर देते हैं और जो भजन आपने खोला हुआ है, भजन नब्बे, ये भजन मुसा ने लिखा, मुसा का इकलोता भजन, जो भजन सहीता में है, और मुसा जो इस भजन को लिखता है, उसका experience है ये, उसका ये अनुभव है, कि देखो लोग कैसे अपनी लाइफ खराब कर रहे हैं, मुसा जो था, वो बीस लाख, सोला से बीस लाख लोगों को लेकर के, मिस्र देश की गुलामी से निकला, और इसराइल देश की और कनान देश की और जा रहा है, जहां परमेशवर ने कहा कि तु जा वहाँ पर शहद और दूद बहता है, वहाँ पर तुम लोग जाके बस हो, मैं तुम्हारा परमेश्वर हूँ और मुसा ने कठिन परिस्तितियों का सामना करते हुए इस सफर को उसने तकरीबन पूरा किया उसने बड़े-बड़े चमतकार परमेश्वर के लोगों ने और परमेश्वा के लोगों ने बड़े बड़े चमतकार देखे आप जानते हैं कि जो ये जो 16 से 20 लाख लोग जो थे ये लोग जब मिस्र देश से जहां पर साड़े तकरीबन साड़े 400 साल गुलामी में थे जब ये लोग वहां से निकले जब अजाद हो गए गुलामी से औ कि मिस्र की सेना उनके पीचे फिर से आ रही है उनको दुबारा से कैद करने के लिए क्योंकि राजा को आया अरे मैंने क्या कर दिया इन लोगों को मैंने अजाद कर दिया ये लोग तो मेरे बहुत अच्छे काम करने वाले हैं दुबारा से गुलाम बनाऊंगा मैं इनको औ और उनके सामने समुद्र था, लाल सागर था, और लोगों ने देखा कि परमेश्वर जो काम कोई आदमी करना तो दूर की बाद कोई सोच भी नहीं सकता, सोच भी नहीं सकता कि समुद्र को उस पार कैसे जाएंगे, कैसे पार करेंगे, लेकिन परमेश्वर ने लाल सागर की दो भाग कर दिये, परमेश्वर ने सागर को बांट दिया, सूखी जमीन कर दी और वो लोग सागर से भी निकल कि उस पार चले गए, इस प्रकार बड़े बड़े चमतकार लोगों ने देखे, रस्ते में गए, इतना बड़ा चमतकार कि उनके तन पे जो कपड़े थे वो पाना भेक दिया, उनको प्यास लगी परमेश्वर ने पत्थरों से पानी निकाल दिया, लेकिन परमेश्वर के बड़े-बड़े काम देखने के बावजूद, क्या ये लोग खुदा के प्रती इमानदार थे, नहीं थे, और यही है जीवन को नश्ट करना, और इन लोगो का जीवन नश्ट हो गया, इका दुक्का को छोड़, वो सब के सब वही रस्ते में बरबाद हो गये, नश्ट हो गये, उस कनान देश तक पहुंच नहीं पाए, जहां पर परमेश्वर ने जाने के लिए उनको छुटकारा दिया था, अपना जीवन खराब कर दिया, अपने कौम को नश्ट होने से परमेश्वर ने बचाया था, और जिस कौम को परमेश्वर ने इतने चमतकारी ढंग से बाहर निकाला गुलामी से, और तुम्हारे लिए अंगिनत चमतकार किये, वो परमेश्वर जो बादल के रूप में और आग के रूप में जो साथ-साथ चलता परमेश्वर से मिलने गया मुसा थोड़ी देर के लिए तुम से दूर हुआ तुमारा अगवा और तुम लोगों ने क्या कर दिया एक जानवर एक बचछडा बनाया और उस जानवर की पूजा करना शुरू कर दिया ये है जीवन का नश्ट करना कि परमेश्वर ने हमें जिस रास्ते पर डाला है आपको और मुझको मैं आप उनकी बात नहीं कर रहा हूँ मैं आपकी बात कर रहा हूँ मैं अपनी बात कर रहा हूँ जितने लोग यहां बैठे हैं येशु नाम सत्संग में परमेशवर ने हमको बचाया है छुडाया है एक रास्ते पर उसने हमको डाला है वो अनंत जीवन का रास्ता है वो स्वर्ग की और जाने वाला रास्ता है और हम उस रास्ते पर चल तो रहे हैं लेकिन परमेशवर हमारे जीवन का हमारे दिल का राजा नहीं है आपका जीवन नश्ट कब होता है? जब आप परमेश्वर को सही माइने में अपने जीवन का राजा और मालिक नहीं मानते हैं आप अपना जीवन वेस्ट कर रहे हैं, खराब कर रहे हैं जब परमेशवर आपका सब कुछ नहीं है आप अपना जीवन खराब कर रहे है वो अच्छी तरह से जी हुई जिंदगी नहीं है हाँ आपकी आज एक दुकाने दस साल के बाद आपकी दस दुकाने खुल जाएंगी आज आपकी तंखा बीस हजार है आप मेहनत करो, खूप मेहनत करो आपकी तंखा 35,000 हो जाने वाली है लेकिन परमेशवर आपकी जिंदगी में कुछ माइने नहीं रखता तो आपका जीवन दुक दायक जीवन है आत्मिक दृष्टी कौन से आपका जीवन कामिया आप जीवन नहीं है आपका जीवन वैसा जीवन नहीं है जो अच्छी तरह से जिया हुआ जीवन जिसे बाइबल के अनुसार कहा जाता है आपका जीवन नहीं है If God is not the king of your life in reality अगर सच मुच में परमेशवर तुम्हारे जीवन का राजा नहीं है तुमने उसको अपने जीवन के सारे कशेतरों का राजा और मालिक नहीं बनाया है और ऐसा जीवन जी रहे हो जिसके पास जिसमें दुनिया की सारी चीज़े तुम्हारे पीछे-पीछे हैं तुम्हारे पास हैं कि इसके अंदर जो वचन है 17 वचन है एक से लेकर 11 वचन तक हम कुछ सचाईयों को सीखते हैं जो सचाईयां परमेश्वर के बारे में हैं और हमारे बारे में हैं और 12 से लेकर 17 वचन तक हम देखते हैं कि ये सचाईयां ये truth ये reality जो एक से लेकर 11 तक लिखी हुई है ये मेरे जीवन को कैसे बदलती है जबी भी आप Bible पढ़ते हो, Bible सुनते हो बचन सुनते हो या ध्यान करते हो आपको ये देखना है कि जो मैंने सुन लिया, प्रभु का बचन मैंने सुन लिया अब इससे मेरे जीवन में क्या असर होता है इस से मेरा जीवन कैसे बदलता है ये सवाल हमेशा आप से पूछना आपको अपने आप से पूछना है और जो सच्चाईयां इस भजन में हम देखते हैं वो केवल सच्चाईयां बनके नहीं रह जाती हैं यही भजन 12 से लेके 17 भजन में यदि आप ध्यान से मेडिटेट करेंगे आपको पता चलेगा कि आपके जीवन का आपकी परसनालिटी का आपके विक्तित्व का हर एक हिस्सा बदल जाता है अभी हम देखेंगे किस प्रकार ये सच्चाईयां जो अभी हम उसको रिवाइज करेंगे हमने दो हफ़ते पहले देखा था लेकिन ये जो सच्चाईयां है किस प्रकार आपके माइंड को बदल देती है आपके दिल को बदल देती है आपके परिवार को बदल देती है आपके सेवकाई के जीवन को आपकी मिनिस्ट्री को बदल देती है और इवन आपके office का काम आपके दफतर, आपका business, धन्दा किस परकार वो भी बदल सकता है इन सच्चाईयों से परमेश्वर हमारे जीवन के सारे शेत्रों के साथ जुड़ा हुआ है अलेलुया और हम देखेंगे इन बातों को लेकिन उसके पहले मैं आपको दोहराना चाहता हूँ जो सच्चाईयां हमने देखी है बचन एक और दो में हम पढ़ते हैं सब लोग पढ़ें, एक और दो हाँ, हे प्रभू हे परमेश्वर तु पीडी से पीडी तक हमारे लिए निवास्थान बना है सब लोग मेरी तरफ देखें What is निवास्थान? क्या है निवास्थान? रहने की जगा परमेश्वर तु हमारे लिए क्या है? रहने की जगा है Actually, ध्यान से सुनें सब लोग, मुसा क्यूं कह रहा है रहने की जगा? क्यूंकि वो लोग अभी किसमे है? एक बहुत लंबे सफर में है क्या सफर में हमारे पास घर होता है? मुसा का और इन लाखों लोगों का जो सफर है वो कितना लंबा सफर है? कितने गंटे का सफर है? 11 दिन का सफर है लेकिन उन लोगों ने पूरा कितने समय किया? 40 सालों में लगबग 38 साल हो गए है जिस समय मुसा इसको लिख रहा है 38 साल हो गए सड़क पे चल रहे हैं कोई घर नहीं है इसलिए मुसा को अच्छे से पता है 38 साल से हम सड़क पे चल रहे हैं निर्जन, भूमी, मरुस्थल जंगल में से होके हम निकल रहे हैं हमारा कोई घर नहीं है वो अच्छे से समझ गया है परमेश्वर हमारा निवास्थान है सोचो 38 साल तक आप सड़क में चल रहे हैं हालेलुया और मुसा कह क्या कहता है तू सिरफ इस 38 सालों में हमारा निवास्थान नहीं रहा, वो अपनी कहानी शुरू कहां से करता है, अबराहम से, वो कहता है परमेश्वर अबराहम से लेके अब तक, पीडियों से पीडियों तक, हलेलुया, लिखा हुआ है, throughout all generations, सारी पीडियों में परमेश्वर तू हमारा निवास्थान रहा है, मुसा कहरा है परमेश्वर, अबराहम से लेके अब तक तू ही हमारा आत्मिक मकान है, अलेलुया, आप और मैं, हम सब परमेश्वर के अधीनता में, परमेश्वर के कारण ही हम जीवित हैं, नए नियम में लिखा हुआ है, इन हिम वी हैव, वी लिव एन हैव आर बीग, उसी में हम जीती हैं, उसी में हमारा अस्तित्व है, अगर वो नहीं है, तो हमारा, अगर उसका हाथ हमारे उपर से उठ जाए, तो हमारा भी कोई भी अस्तित्व और जीवन नहीं है, मुसा कितनी हलीमी से कहता है क्योंकि जो वो सहरा है 38 साल सडक में अब उसको पता चल गया है कि परमेश्वर ही हमारा निवास्थान है पीडियों से वो ही हमारा निवास्थान है और दूसरा वो कहता है कि इस से पहले कि तुने पहाड बनाए तूने सारी दुनिया बनाई अनादी काल से अनंत काल तक तू ही विराजमान है इसका हमारी जिंदगी से क्या असर है सामने देखें यही मैं आपको सिखा रहा था कि a life well lived एक अच्छी तरह से जी हुई जिंदगी परमेश्वर की महानता को मानती है पहली बात जो आपको करना है पहला काम जो आपको करना है और मुझे करना है अगर मैं चाहता हूँ कि मेरा जीवन खुदा की नजर में कामियाब कहलाए अगर मेरा जीवन अच्छी तरह से जिया हुआ जीवन हो So the first thing I do is I acknowledge that God is great परमेश्वर महान है मैं परमेश्वर को घोचता हूँ परमेश्वर की महानता को मैं पहले रखता हूँ अपने जीवन में कामियाब लोग जिनको परमेश्वर कामियाब कहता है जिनकी जिन्दगी अच्छी तरह से चल रही होती है वो ऐसे लोग होते हैं, जो परमेश्वर की महानता को मानते हैं कि पीडियों से वही हमारा निवास्थान है, वही हमारा आत्मिक घर है उसी में हमारी जिंदगी है, वही हमारा सब कुछ है और स्रिष्टी करता वो है, हम नहीं है दो में क्या कहता है? To everlasting, to everlasting you are God कहता है, अधी काल से लेके, अनन्त काल तक तू क्या है? तू ही परमेश्वर है अभी ये दो में लिखा हुआ है, सब लोग ध्यान से तीन में देखें तीन में वो क्या कहता है? पड़े सब तीन वचन पड़े क्या आपने अंतर देखा? दूसरे वचन में परमेश्वर की उमर क्या है? दूसरे वचन सहीता नब्बे के दो में परमेश्वर की उमर कितनी है? क्या लिखा है? आधी काल से अनंत काल तक यह है परमेश्वर लेकिन मनुष्य का हमारे बारे में क्या कहता है? कि परमेश्वर मनुश्व के क्या करता है मिटी है और मिटी में मिला देता है इसलिए यही है परमेश्वर महाने हम नहीं है वो गौड है हम नहीं है वो सदा तक रहेगा हम नहीं रहेंगे वो राजा है हम नहीं है वो सृष्टी करता है हम नहीं है इसलिए एक अच्छी तरह से जी हुई जिन्दगी परमेश्वर की महानता को मानती है दूसरा एक अच्छी तरह से जी हुई जिन्दगी परमेश्वर की पवित्रता को मानती है एक से लेके छे तक परमेश्वर की महानता के बारे में लिखा हुआ है और हमारे छोटे पन के बारे में लिखा हुआ है परमेश्वर महान हम छोटे वो सब कुछ हम कुछ नहीं एक से लेके छे तक लेकिन साथ में सब लोग मिलके उची अवास से पड़ें साथ में वो क्या कहता है हम तेरे क्रोध से नाश हुए साथ में वचन में सब लोग सुन रहे है मुझे साथ में वचन में मूसा कहता है परमेश्वर हम तेरे क्रोध में नाश हुए सामने क्या लिखा है पवित्रता पवित्रता और क्रोध का क्या संबंद हुआ यहाँ पे लिखा है अच्छी तरह से जी हुई जिन्दगी परमेश्वर की पवित्रता को मानती है लेकिन यहां तो क्रोध की बात है तो क्रोध और पवित्र कुछ मैच नहीं हो रहा न परमेश्वर का क्रोध परमेश्वर की पवित्रता को किस प्रकार दिखाता है इस प्रकार दिखाता है कि परमेश्वर शुद्ध है और उसमें कोई भी चीज अनुचित नहीं है और इसलिए परमेश्वर का जो क्रोध है वो सही है वो धर्मी क्रोध है वो एक ऐसा क्रोध है जो सिद्ध है जो जायज है वो एक ऐसा क्रोध है जो उसकी पवित्रता को दर्शाता है इसलिए परमेश्वर क्रोधित होता है मतलब परमेश्वर बहुत-बहुत पवित्र है पर मुसा को ये बातें क्यों उसके मन में आ रही है क्योंकि मुसा लाखों लोगों का लीडर है जो लोग पाप कर रहे हैं और मुसा खुद भी अपनी कमजोरी को जानता है मुसा देख रहा है कि ये लोग जो है परमेश्वर के बड़े-बड़े चमतकारों को देख चुके हैं लेकिन देखो ये लोग किस प्रकार अभी भी मूर्ती पुजा करना चाहते हैं, अभी भी परमेश्वर के रास्ते पर नहीं चलना चाहते हैं, मूसा देखता है। और इसलिए उससे समझ में आ गया कि परमेश्वर का क्रोध हमारे उपर इसलिए है क्योंकि वो बहुत पवित्र है। सिवाए नर्क के, वही हमें दूसरों के सामने और परमेश्वर के सामने अपनी गलतियां मानने से रोकता है। लेकिन अगर कोई बुद्धिमान आदमी है, वो जब प्रभू के दर्शन कर लेता है, तो अपने पापों को मान लेता है। ये शाया की बारे में हम पढ़ते हैं, ये शाया छे में लिखा हुआ है, जब ये शाया को दर्शन हुए परमेश्वर के, उसको exactly ये दो बाते समझ में आगई। ये शाया को पहली बात क्या समझ में आई, ये शाया क्या लिखता है, जिस साल उजिया राजा मरा, मैंने परमेश्वर को उँचे पर विराजमान देखा। मतलब जब उसको खुदा के दर्शन हुए, तो उसके मूँ से क्या निकल रहा है? उँचे पर. और उँचे पर क्या? विराजमान. मतलब पहली बात जो ये शाया को समझ में आ गई है, वो यही बात है, कि ये परमेश्वर बहुत महान है. और दूसरी बात जो उसको समझ में आई, वो यही थी जो सामने लिखी हुई है, कि परमेश्वर बहुत पवित्र है. इसलिए, जब ये शाया परमेश्वर को उँच पर विराजमान देखता है, उसके बाद वो अपने बारे में क्या कहता है, हाए मैं नश्ट हुआ, मैं अशुद्ध होठों वाला आदमी हूँ, और अशुद्ध होठों वाले लोगों के बीच में रहता हूँ, दो सबूत आपकी जिंदगी में जरूर होंगे, अगर आप दर्च होगा, ये सबूत नहीं है, आप बहुत बड़े गायक होंगे, बहुत बड़े प्रचारक होंगे, ये इस बात का सबूत नहीं है, कि आप खुदा को जानते हैं, दो बाते हैं, जो आपके जीवन में सबूत पेश करेंगी, कि आप खुदा को जानते हैं, और वो ये और क्या है परमेश्वर? सिर्फ एक स्वर्ग में बैठा हुआ, एक बूड़ा सा आदमी, जो हमें हमेशा आशिरवात देता रहता है. क्या यही समझ रखा है हमने परमेश्वर को? क्या परमेश्वर सचमुच हमारे, हमारी नजरों में, हमारी आत्मा में, हमारी समझ में, क्या परमेश्वर है महान? इतना महान कि उस तक कोई पहुँच नहीं सकता, और उसकी उपर कोई है नहीं? क्या इस प्रकार हम खुदा को महान समझते हैं अपनी लाइफ में? और क्या हम जानते हैं कि वो बहुत पवित्र है, और हमारा पाप हमें परमेश्वर से जुदा करता है, अलग करता है, इन बातों पर गौर करना है, कामियाब जीवन परमेश्वर को जानने वाला जीवन होता है, कामियाब जीवन वो नहीं होता, या सिर्फ कामियाब जीवन वो नहीं होता, जिसमें आपने बहुत कुछ कर लिया बहुत कुछ जीत लिया दस चर्च खोल दिये आपने और पंदरा पास्टर ट्रेन कर दिये आपने और बहुत सारे प्रवचन कर दिये आपने और आप दिन रात ठकते नहीं खुदा का काम करते हुए वो सब कुछ बाद में आता है ये शाया ने भी किया खुदा का काम लेकिन पहले उसने परमेश्वर की महानता को देखा पवित्रता को देखा अपने तुच्छपन को समझा अपने पाप को माना फिर उसने कहा मैं जाके सेवा करूँगा परमेश्वर ने उसे कहा जा इसलिए आपके काम आपकी सेवा जो आप चर्च में भी सेवा करते हैं जो आप खुदा के राज में सेवा करते हैं उन सब की जगा बाद में आती है और उनकी एक उचित जगा है लेकिन आपकी जिंदगी में पहला क्या होना चाहिए परमेश्वर के साथ आपका रिष्टा हर रोज नया होना चाहिए इसलिए यही है खुदा की खोज करना यही है खुदा के पीछे पीछे चलना कि कहीं संसार और संसारिक्ता और संसार जिन विचार धारा पे चलता है कहीं वो हमें परमेश्वर से दूर नहीं कर दे इसलिए एक अच्छी तरह से जी हुई जिन्दगी परमेश्वर की महानता को मानती है एक अच्छी तरह से जी हुई जिन्दगी परमेश्वर की पवित्रता को मानती है और अगर ये दो चीज़ें आपके जीवन में हैं तो ये होगा कि एक अच्छी तरह से जी हुई जिन्दगी नम्रता दिखाती है और नम्रता समय नहीं है क्योंकि मैं अलड़ी प्रचार कर चूगा लेकि नम्रता कहां से आती है इस बात से आती है वो कहता है कि परमेश्वर हम तो घास के समान है जो सुभा सुभा बड़ी सुंदर दिखती है लेकिन शाम को सूख जाती है कि परमेश्वर तू तो इस तरह का परमेश्वर है कि तेरे सामने एक हजार साल एक दिन के बराबर है ये सब कुछ इसी में लिखा है, बजन नबे में लिखा हुआ है, कि परमेश्वर एक हजार साल तेरे लिए एक दिन के बराबर है, हम तो जैसे नींद में खतम ही हो जाते हैं, हमारी मृत्ति हो जाती है, और सुबा सुबा तो हम नई घास के समान होते हैं, लेकिन शाम तक हम स छुप छुप के करते हैं, वो आज तक जो आपने किया, जो संसार में किसी को नहीं पता, लेकिन बाइबल कहती है, वो परमेश्वर के सामने खुलम खुला रखे हैं, इसलिए परमेश्वर से भाग के हम नहीं जा सकते हैं, आपकी जिंदगी अगर कामियाब होनी है, बार मसी के द्वारा येशु मसी अगर आपके जीवन का उद्धार करता आपने उसको मान लिया है मालिक मान लिया है अपने पापों का बोज उसे दे दिया है इस बात को मान लिया है कि येशु मेरे पापों के लिए मारा गया और जिंदा हो गया और वो मेरा उद्धार करता है ये नम्रता दिखाती है, यह जो सच्चाईयां है, इनका मेरे जीवन में क्या लाब होता है, इनका मेरे जीवन में अब क्या असर होना चाहिए, अब सत्संग खतम होने वाला है 20 मिनट में, जब मैं यहां से बाहर निकलूँगा, तो क्या करूं मैं इन सच्चाईयों का, किस प्र बदल जाती है, मेरी भावनाएं बदल जाती है, मेरा परिवार बदल जाता है, मेरा काम बदल जाता है, सब लोग अपनी बाइबल में देखें, बारा वचन, अब हम क्या करें आगे, बारा वचन सब जोर से पढ़ देंगे, ओके हमें हमारे दिन गिनने की समझ दे हमें सिखा ताकि हम अपनी जिन्दकी के दिनों को गिन्ती करें मतलब कि हमारा जीवन बहुत छोटा है हम गिन्ती करें आपको मालूब है कि आपकी जिन्दकी ऐसी है आप गिन्ती कर सकते हैं आपके दिन जबकि परमेश्वर कैसा है अनाधी काल से लेके अनन्त काल तक राज करता है सो इसलिए सामने देखें अब हम क्या करते हैं हम उस स्वर्ग्य बुद्धी की कामना करते हैं जो अपने जीवन के दिन गिनने से आती है कितनी अजीब सी बात है ना बुद्धी इस बात से आती है कि आप अपने आपको याद दिला लो कि तेरा जीवन सदा तक यहाँ पे नहीं है सोच के देखें कि कल सुबा कल सुबा ग्यारा बजे ये संभव है कि मैं आप में से किसी एक का जनाजा पढ़ रहा होंगा हम सब कब्रिस्तान में होंगे आप में से किसी एक का हम फ्यूनरल जमीन में आपको दफना रहे होंगे या हो सकता है कल तीन बजे आपको खबर मिले कि पास्टर जॉय नहीं रहे और शाम को पांच बजे कल शाम को सोंबार के दिन हम द्वारका के कब्रिस्तान में होंगे आप सब पास्टर जॉय को दफनाने के लिए और ये हो सकता है और ये अपने आपको याद दिलाने से बुद्धी आती है क्या हम सब को नहीं पता कि हमारी उमर छोटी है हाँ या ना बोल सकते हैं आप क्या हम सब को नहीं पता कि हमारा जीवन छोटा है हाँ या ना क्या मुसा को नहीं पता कि उसका जीवन कभी भी खतम हो सकता है मुसा ने लाखों लोगों की मौत को देख चुका है मुसा हजारों को रोज शायद खुद दफनाता होगा क्या मुसा को नहीं पता कि मुसा का जीवन खतम होने वाला है फिर यहाँ पे क्या कह रहा है मुझे मेरे जीवन के दिन गिनना सिखा हम सब जानते हैं जीवन छोटा है हम सब जानते हैं कल हम मर सकते हैं हम सब जानते हैं, हम सदा के लिए यहाँ पे नहीं हैं, लेकिन फिर भी इस बात को हमें अपने आपको याद दिलाना है, ये भी एक सीखने की बात है, ये भी एक प्रात्ना है, आप लोग पूछें जो लोग यहां बैठे हैं अपने आप से पूछें कभी इस तरह प्रातना की है जब तक मैंने इसको पढ़ा मैंने इस प्रकार प्रातना नहीं की थी मुसा की प्रातना है परमेश्वर मुझे मेरे दिन गिनना सिखा यहां से बुद्धी आती है परमेश्वर का डर मानने सुलेमान ने कहा परमेश्वर का डर मानने से बुद्धी की शुरुवात यहां से शुरुवात होती है बुद्धी की कि परमेश्वर सदा सदा तक जीवित रहेगा मैं नहीं, वो महान है मैं नहीं वो स्रिष्टी करता है मैं नहीं वो शुद्ध और अति पवित्र है मैं नहीं इस धर्ती पर और स्वर्ग में वो हमेशा तक राज करेगा मैं नहीं यहां से बुद्धी आती है It's amazing This can be the source of wisdom यह सच्चाई आपको और मुझको बुद्धीमान बना सकती है हम उस स्वर्ग ये बुद्धी की कामना करते है जो अपने जीवन के दिन गिनने से आती है जो इस बात को याद करने से आती है कि परमेश्वर सच्मुच मेरा जीवन यहां बहुत छोटा है जब तक मैं हूँ परमेश्वर मुझे तेरा बना के रखना ये है हमारा मन, बुद्धी, मिल जाती है हमें जब हम परमेश्वर के सामने नम्र हो जाते हैं, दीन हो जाते हैं उसे महानता का दर्जा देते हैं, उसे पवित्र कहते हैं उसको आगे बढ़ाते हैं, परमेश्वर को और दूसरा, हम उस आंत्रिक त्रिप्ति की कामना करते हैं, जो परमेश्वर के अनन्त प्रेम से आती है मैं चाता हूं कि आप सब 14 वचन पढ़े Everybody, सब लोग जोर से पढ़ सकते हैं, प्लीज वो कहता है, भोर को मतलब सुभा सुभा परमेश्वर अपने प्रेम से मुझे त्रिप्त कर दे, मतलब सैटिस्फाइ कर दे, मुझे भर दे अंदर से मुझे संतुष्ट कर दे क्या ये बात सच नहीं है कि आप लोग और मैं, हम लोग त्रिप्ति चाहते हैं चीजों में हमें लगता है कि हमें ये चीज मिल जाए हम संतुष्ट हो जाएंगे, हमें लगता है कि मुझे ये चीज मिल जाए मैं संतुष्ट हो जाएंगे, मेरी शादी हो जाए मैं संतुष्ट हो जाएंगा, मेरे बच्चे हो जाए मैं संतुष्ट हो जाएंगा, मेरे कर्जे सारे भ अपलब्धियों में संतुष्टी ढूंते हैं, अपने जीवन की कामियाभी में, अपने इस संसारिक कामियाभी में, संसारिक उपलब्धियों में हम संतुष्टी को ढूंते हैं, अराम ढूंते हैं, लेकिन जब ये चीजे मिल जाते हैं, जब ये सारी चीजों को मैं हासिल कर तो भी जब मैं रात को अपने तकिये पर सर रखता हूं संतुष्टी तो महसूस नहीं करता हूं क्यूंकि यह सच्चाई है संसार की चीजें कभी भी हमें संतुष्ट नहीं कर सकती हैं संसार की चीजें आप हासिल भी कर सकते हो आपको मालूम है संसार की चीजें आपकी जोली में अंतिम ultimately कौन है जो देता है परमेश्वर देता है परमेश्वर ने आपको सब चीजें दे दी जो जो आपको चाहिए लेकिन फिर भी आप संतुष्ट नहीं है क्योंकि संतुष्टी चीजों से नहीं आती है अपने आपको याद दिलाना है संतुष्टी चीजों से नहीं आती है संसारिक चीजों से संसारिक लोगों से संसारिक संबंधों से संतुष्टी नहीं आती है कहां से आती है वो कहता है सुभा सुभा परमेश्वर तेरे करुणा से मुझे तेरे प्रेम से मुझे भर दे ताकि मैं तेरी जैजैकार करूँ और अपने जीवन के सारे दिन लिखा है आनन्द में जीऊँ कोई है यहाँ पे जो आनन्द की खोज करता है कौन-कौन है जो अपने जीवन में आनन्द चाहता है हम सब आनन्द चाहते है बाइबल कहती है सुबा सुबा परमेशवर के प्यार से भर जाओ जो हम पढ़ रहे हैं न ये खुदा का सच्चा वचन है अभी अभी हमने पढ़ा खुदा के वचन में पढ़ा प्रभु सुबा सुबा मुझे तेरे प्रेम से भर दे ताकि मैं अपने जीवन के सारे दिन तेरी जय जयकार करूं और आनंद पाउं विश्वास करें इस वचन पे और वो कहता है कुछ लोग तो ये कहते हैं कि उसने कहा सुभा सुभा मतलब सुभा किस बात का प्रतीक है सुभा प्रात्मिकता का प्रतीक है सुभा priority का प्रतीक है मतलब जब वो कहता है खुदा सुभा सुभा मुझे भर दे मतलब हमसे कह रहा है अपने जीवन में पहले स्थान पर जब दिन शुरू होता है तो सबसे पहले शाम होती है या दुपहर होती है, सुभा होती है मतलब जब पूरे दिन में सबसे पहले क्या आता है सुभा आती है मतलब आपको और मुझे अपनी जिन्दगी में सबसे पहले क्या करना है परमेशो के प्यार से भरना है अगर हम अपने जीवन में प्रात्मिक्ता रखेंगे परमेश्वर की खोज करने के लिए और उसके प्रेम से भरने के लिए वहां से हमें संतुष्टी मिल जाएगी It's amazing कि इस चीज की अगर इस तरीके से अगर आप संतुष्टी की कामना और संतुष्टी की खोज करेंगे आपको मिल भी जाएगी क्यों? क्योंकि हम जब उसे खोजते हैं वो सत्मुछ हमें मिल जाता है इसका मतलब ये एक ऐसी खोज है जिसमें आप कभी फेल भी नहीं होंगे It's so amazing This is worth it, ये एक ऐसी खोज है हम जिसके लिए जब निकल पड़ेंगे न हम कामियाब होके लोटेंगे क्योंकि परमेशवर खुद कहता है आओ और चको मैं कितना भला हूँ ये परमेशवर की कामना है कि हम उसके साथ संबंद बनाएं ये परमेशवर की कामना है कि हम हर रोज प्रातना में अपने सोचों में, खयालों में उसके साथ हम जुड के रहें और इसलिए इस बात को जाने की जिस तरह का प्रेम खुदा करता है जिस तरह का प्रेम परमेश्वर करता है वो पिता, वो हमारा डैडी जिस प्रकार का प्यार वो करता है, कोई हमसे नहीं कर सकता और इसलिए परमेश्वर के प्यार से भर जाएं परमेश्वर ने अपना प्यार हमें दिखाया है क्रूस पर अपने बेटे को हमारे लिए बलिदान दिया है और हमें क्या सबूत चाहिए उसके प्यार का परमेश्वर हमसे प्रेम करता है और उसके प्रेम में बढ़ने से उसके प्रेम से यदि हम भर जाएंगे तो हमें संतुष्टी मिलेगी और आगी क्या लिखा है? जैजैकार करेंगे और सारे जीवन के सारे दिन आनंद पाएंगे इसलिए परमेश्वर के परमेश्वर हमारे बुद्धी को हमें नया मन देता है परमेश्वर हमारे दिल में हमारे अंदर के व्यक्ती में साडिस्टैक्शन देता है हललुया आगे हम अपने जीवन में परमेश्वर के महान कामों को देखने की कामना करते हैं मैं आपको बड़े ध्यान से मैं अपनी कोशिश करूँगा आपको समझाने के लिए इसका मतलब क्या है मैं परात्ना कर रहा हूँ अपने मन में अभी भी पवित्रात्मा आपको समझाए इस वचन का मतलब क्या है तेरा काम तेरे दासों पर तेरे लोगों पर प्रकट हो जाए जिस परकार मैं इस जीवन को अपने इस वचन को जिस परकार मैंने ग्रहन किया है वो ये है कि परमेश्वर हमारी जिन्दगी में कोई काम करना चाहता है यह एक ऐसा काम है जो संसारिक काम नहीं है जो संसार नहीं कर सकता जो यह एक ऐसी चीज है जो संसार हमको नहीं दे सकता जिनके पास परमेश्वर नहीं है बाहर के लोग क्या वो अपना जीवन नहीं जी रहे हाँ है ना बोले जो खुदा को नहीं जानते हैं क्या वो अपना जीवन नहीं जी रहे है क्या वो दफ्तरों में नहीं जा रहे क्या वो पैसा नहीं कमा रहे क्या उनके बच्चे स्कूल नहीं जाते, क्या वो घरमकान नहीं बनाते, लेकिन उनकी जिंदगी में वो एक special स्वर्ग से आने वाली शक्ति, परमेश्वर की और से उनके जीवन में होने वाला काम, उनकी लाइफ में नहीं है, हमारी लाइफ में है, इसका मतलब दफतर जाना, पैसे कमाना, अपना घर च करना, अगर हम करते हैं, तो और वो भी करते हैं, तो इसमें तो ये तो समान है, पर वो extra चीज क्या है, वो हटके चीज क्या है, जो हमारे पास है, वो यही है, जो काम, जो परमेश्वर का काम है, जो वो हमारी जिंदगी में जाहिर करना चाहता है, एक ऐसा काम है, जो आपक यह उद्धार से बढ़कर है, आपके पापों, आपके पापों की माफी जब आपने पा ली न, आपकी forgiveness, आपकी salvation से भी हटके, बढ़के इस दुनिया में होने वाला एक अदबुत काम है, जो परमेश्वर इस दुनिया में आपके अंदर करना चाहता है, और आपके द्वारा करना चाहता है, मेरे पिछले 4-5 महीनों मेरा एक अनुभव हो रहा है, अनुभव क्या है, जब मेरी लाइफ में कुछ लोग आ रहे हैं, कुछ लोग हैं, जो मेरी लाइफ में आ रहे हैं, हम सब की जिन्दगी में लोग आते हैं, हम, और कुछ लोग मिलनसार हैं, कुछ लो प्रातना कर ये व्यक्ति तेरी जिंदगी में क्यूं आया है कोई ऐसी चीज है जो परमेश्वर तेरे द्वारा उसकी जिंदगी में करना चाहता है या कोई ऐसी चीज है जो उसके द्वारा परमेश्वर तेरी जिंदगी में करना चाहता है और आजकल मेरी आदत सी बन गई ह कि जब कोई व्यक्ति मेरी लाइफ में आया मैं प्रातना करता हूँ परमेश्वर इस व्यक्ति के साथ तुने मुझे क्यों मिलाया प्रभू तु कुछ तो करने वाला है जो मेरी समझ में नहीं है लेकिन जो तू करना चाहता है तू कर और मैं देख रहा हूँ जब ऐसा मैं कर रहा हूँ तो कुछ ऐसा निकल के आता है जो परमेश्वर का काम है जो संसार नहीं कर सकता जो मैं नहीं कर सकता जो वो नहीं कर सकता लेकिन परमेश्वर का आत्मा कर सकता है मैं आपको ये कहना चाहता हूँ कुछ ना कुछ extra, हमारा जो परमेश्वर है वो बहुत अदबुत परमेश्वर है तो जो अगर वो अदबुत परमेश्वर है तो आपके जीवन में कुछ अदबुत काम उसका होना चाहिए कुछ अदबुत, कुछ हटके कुछ चमतकारी, कुछ विशेश ऐसा कोई काम है जो परमेश्वर आपकी जिंदगी में करना चाहता है जब वो कहता है Lord let your deeds be known to me reveal your deeds to me, reveal your mind to me जब आप खुदा के साथ बैठते हैं ना जब आप प्रात्मा करते हैं आप खुदा को बोल सकते हैं परमेश्वर तेरा मन मेरे सामने खोल दे परमेश्वर वो बाते जो संसार मुझे नहीं सिखा सकता वो बाते जो मैं अपने खुद की समथ से नहीं कर सकता तेरा आत्मा मुझे नहीं नहीं बातों को खोल दे अपने साथ जोड ले प्रभू और तेरा एजंडा मुझे बता, तेरा मकसद मुझे बता, खुदा तू गुडगाओं शहर में क्या कर रहा है, मुझे उसका हिस्सा बना परमेश्वर, जो तू प्लैनिंग कर रहा है खुदा, मुझे उसका एक पार्ट बना, तू मुझे किस प्रकार इस तरह की प्राथना कर यह है परमेश्वर के महान कामों को देखने की कामना करते हैं अपने जीवन में मेरी लाइफ में परमेश्वर कुछ कर मैं अपने जीवन को अपने जीवन को सिरफ अपनी नौकरी तक सीमित नहीं रखना चाहता हूं परमेश्वर किस प्रकार में तेरी महिमा करूं अपनी परमेश्वर तेरा मकसद कि तु इस व्यक्ति को तुने मेरे करीब लेके आ रहा है, क्या है तेरा मकसद कि तुने इस व्यक्ति को मेरा दोस्त बनाया, क्या है तेरा मकसद कि तुने मुझे सत्संग में तुने मुझे सेवादार बनाया है, या तु मुझे इस चर्च में लेके आया है या तो मुझे ये चीज क्या जब मैं खुदा वचन पढ़ता हूँ तो इसको मैं किस प्रकार लागू करूँ ये सारी बाते हैं ये आपकी प्रात्ना होनी चाहिए Believe it, God wants to have a special relationship with you परमेशवर आपके साथ एक special संबंद रखना चाहता है परमेशवर आपकी जिंदगी में काम करना चाहता है परमेशवर आपको अपना साथी बनाना चाहता है परमेशवर आपको अपने कामों के लिए एक मजबूत सेवादार और एक सहकर्मी बनाना चाहता है परमेशवर आपको एक आस्मानी और बड़े-बड़े और अद्बुद और आत्मिक कामों का सांजेदार बनाना चाहता है आपको इस प्रकार की बड़ी-बड़ी प्रात्नाएं हमें करनी है कि परमेश्वर तू मुझे इस्तिमाल कर मुसा तो प्रात्ना कर रहा है हमें भी प्रात्ना कर रहा है What are you up to? Do something in my life Lord and reveal yourself to me आत्मतकारी है, तू अद्बुद है, तू महान है, तू विशाल है मैं तेरा बच्चा हूँ, मेरे जीवन को अपने कामों के लिए इस्तिमाल कर मैं अपना जीवन नष्ट नहीं करना चाहता हूँ जो तेरी मर्जी है, मेरी जिन्दगी में पूरी कर जो तू चाहता है कि मैं करूँ, मुझे बता कि मैं क्या करूँ और वो काम करने के लिए मुझे शक्ती दे, मुझे बुद्धी दे, मुझे मदद दे, मुझे सहायता दे तू मेरी मदद कर, जो तू मुझे से काम करवाना चाहता है काम ना करें, इस प्रकार की प्रात्ना करें मैं आपको कहना चाहता हूँ, जब आप इस प्रकार की प्रात्ना करेंगे आप उत्तर में परमेश्वर की ओर से कुछ ना कुछ होता हुआ पाएंगे आपको लगेगा कि हाँ मैंने प्रात्ना की है इस बात की मैंने प्रातना की है मेरे को छे महीने हो गए अच्छा प्रभू ये तेरी और से है बट अगर आपने प्रातना नहीं करी अगर आपने कामना नहीं करी अगर आपने इंतजार नहीं किया तो किन कामों का हिस्सा बनोगे सिर्फ अपनी नौकरी जाना और संडे के दिन सत्संग में आना क्या यही आपके जीवन की परिभाशा है We follow a wonderful God हमें एक अदबुद परमेश्वर की पूजा करते हैं अलेलुया और उसके अदबुद काम आपके जीवन में जाहिर हो सो आपने देखा परमेश्वर महान है पवित्र है हमें नम्र बनाता है यह सचाईयां हमें कैसे बदलती है यह हमारी बुद्धी को नया कर देती है यह हमें अंदर से हमारे दिल को नया करती है हमें संतुष्ट करती है यह हमारा जीवन हमारा सेवकाई का जीवन बदल देती है और चौथा, ये हमारे आने वाले पीडियों को बदल सकती है, हाललुया क्या लिखा हुआ है, मेरे पीचे बोले हम काम ना करते हैं कि हमारे आने वाली पीडियां परमेश्वर की महिमा को देखें देखो, सब लोग पढ़ें सोला बचन, दुबारा पढ़ें सब जोर से पढ़ें सोला बचन, everybody हाँ हाँ, तेरा प्रताप हमारी संतान पर प्रकट हो, हमारे बच्चों पर प्रकट हो आपको पता है, ऊपर संडे स्कूल चल रहा है मालूम है आपको क्या आप इस बात को imagine कर सकते हैं कि इस समय उपर जो 30-40 बच्चे बैठे हैं उन नन्ने नन्ने बच्चों के उपर प्रभू अपना प्रताप जाहिर करना चाहता है परमेश्वर हमारे बच्चों को बदलना चाहता है हालेलूया और हमें अपने आने वाली पीडियों के अगर चिंता करनी है तो इस बात की चिंता करें कि मेरे बच्चे परमेश्वर के नाम को बुकार रहे हैं और ये हमारी प्रातना है परमेश्वर जाहिर कर अपने आप को मेरी संतान पर मेरी उलाद पर, मेरे बच्चों पर. कुछ दिन पहले मुझे एक बहन का फोन आया, उस बहन ने मुझे बताया कि मेरे पती-पत्नी, हम जब रात को बैठे थे, ठके हुए थे, तो हमारा जो बेटा है, उस बच्चे ने मुझे से कहा, पापा क्यों ना हम बाइबल पढ़के सुएं? किसने याद दिलाया? बच्चे ने याद दिलाया. परमेश्वर हमसे बात करता है, even छोटे बच्चों के द्वारा. संसार के बच्चे तो नहीं बोलते होंगे, हमारे बच्चे बोलते हैं. Hallelujah! ये है हमारी कामना. इस प्रकार मेरा परिवार बदल जाता है. मेरे बच्चों की सोच बदल जाती है. मेरे पती की सोच बदल जाती है. मेरी पतनी बदल जाती है. इस बात से कि परमेश्वर महान है और मैंने उसे अपना जीवन समर्पन किया है. उसने आपकी बुद्धी बदल दी, उसने आपका दिल बदला, उसने आपका सेवा का नजरिया बदला, उसने आपका परिवार बदला काम ना करें, अपने बच्चों के लिए ऐसी बातों की काम ना करें मैं पहले भी का था अपने बच्चों के लिए आपके बच्चे 90% और 95% लेके आए और एक्जाम में पास हो जाएं आपकी प्रात्नाओं का स्तर बढ़ा दो आपके बच्चों की कामियाभी इसमें नहीं है कि आपके बच्चे कितने नंबर लेके आते हैं क्योंकि सब बच्चे 95% लेके नहीं आते नहीं आ सकते संभव नहीं हैं लेकिन सारे बच्चों को उनको भी जो फेल हो जाते हैं परमेश्वर प्यार करता है इसलिए आपके बच्चों के लिए जो आपका विजन है जो आपका दर्शन है वो उनके स्कूल में पाये जाने वाले नंबरों से बढ़के होना चाहिए और वो यह होना चाहिए खुदा मेरा बच्चा तेरे रास्ते पर चले आने वाली पीडियों को हम यह सबसे अच्छा गिफ्ट दे सकते हैं उनके नाम पर सौगज का प्लॉट छोड़ देना उनके लिए सब के लिए एक-एक सोने की चेन बना देना यह सबसे अच्छी विरासत नहीं है जो आप छोड़ रहे हैं खुदा ने आपको काबिल बनाया आप कीजिए लेकिन यह सोने से बढ़कर है जो विश्वास और खुदा का रास्ता जो आप अपनी बच्चों को दिखा सकते हैं हलेलुया कितनी खुबसूरत बात है न भविश्य में हम नहीं होंगे जब हमारे बच्चे 50 साल के होंगे शायद हम नहीं होंगे हमारे जब बच्चे 60 साल के होंगे शायद हम नहीं होंगे, शायद हम कल नहीं हों और हमारे बच्चे दो साल के हैं चार साल के हैं, शायद हम कल ही चले जाएं, एक बात में हम अराम पा सकते हैं, अगर मेरे बच्चों के उपर खुदा का हाथ है, वो उनका अनन्त पिता है इसलिए आने वाली पीडियों, आने वाली पीडियां भी परमेश्वर के प्रता, love that word, कितना अच्छा शब्द है, कि खुदा तेरा प्रताप उनके उपर दिखा इसलिए आप कभी भी अनात नहीं है, आपके बच्चे कभी अनात नहीं है, मैं अनात नहीं हूँ, हललुया परमेश्वर है हमारा सब कुछ, हमारे आने वाली पीडियां धन्य है, क्योंकि हम उनको खुदा कर रास्ता बताते हैं, बड़ क्या हम बताते हैं, वो सवाल आपके लिए है इसलिए आपने बच्चों के लिए काम ना करो कि आपके बच्चे परमेश्वर की खोज करें, आपके बच्चों के मूँ पर खुदा, उनकी जुबान पर खुदा का नाम हो हमने देखा किस प्रकार परमेश्वर की सच्चाई बदल देती है सबसे पहले सारे बोलें किसको हमारी सारे बोलें किसको हमारी बुद्धी को हमारे दिल को और हमारे सेवकाई के जीवन को और किसको हमारे बच्चों के जीवन को और अन्त में किस प्रकार परमेशवर के साथ अगर हम जुड़ेवें हैं या हम अपनी सेवकाई में जो कुछ प्लानिंग करते हैं उसको भी परमेशवर आशिश देना चाहता है पढ़के ख़तम करेंगे 17 वचन पढ़ें हाँ ओके इंग्लिश में लिखा हुआ है परमेश्वर का फेवर मतलब उसका सारे बोलो फेवर आप समझते हैं फेवर क्या होता है मतलब प्रभू ये काम कर दे मेरे लिए वो है फेवर जिसको हिंदी में मनोहरता कहा गया है कि परमेश्वर ये काम कर मेरे लिए कौन सा काम कर पढ़ें आगे कौन सा काम करना है प्रभू को हाँ तू हमारे हाथों का काम हमारे लिए द्रिड कर और हाँ मतलब हमारे काम हाथों के जो काम है हमारा जो business है, जो नौकरी है, प्रभू है मेरे हाथ के काम को आशीश दे जो मैं अपने office में जाके जो मेहनत करता हूँ, जो काम करता हूँ, जो business करता हूँ उस पर तू आशीश दे, मेरी कमाई पर तेरी आशीश हो और खुदा देता है हमें आशीश, लेकिन मैं यहाँ पर एक बात कहना चाहता हूँ यहाँ पर लिखा है, परमेश्वर मेरे हाथों के काम को आशीश दे पर यहाँ पर एक सवाल है, क्या आपके हाथ मेहनत कर रहे हैं, आशीश तो मांग रहे हैं खुदा से खुदा मेरे हाथों के काम को आशीश दे मतलब मेरी तंखा में तेरी आशीश हो मेरे दफ्तर में तेरी आशीश हो मेरे बिजनस पे तेरी आशीश हो बट उसके पहले जो सवाल है क्या हम अपने काम को धन्यवाद के साथ करते हैं क्या हम अपनी नौकरियों के लिए धन्यवादित हैं या हम कुड़कुड़ाते हैं अपनी जॉब को लेके और अपने बिजनस को लेके कुछ लोगों को लगता है कि हम अपनी नौकरी की वज़ा से परमेश्वर की अरादना नहीं कर सकते और ये बहुत गलत सोच है क्योंकि बाइबल सिखाती है काम करो येशु के लोग थे थेसलोनिका नगर में जिनको लगा येशु तो आने वाला है तो क्या करते हैं हमारे पास्टर ने कहा था येशु जल्दी आने वाला नौकरियां छोड़ के बैठ गए तो पॉलूस उनको लिखता है पत्री लिखता है पॉलूस और पॉलूस समझाता है तुम में से कहियों ने ये सोच कर कि येशु जल्दी आने वाला है अपनी जॉब छोड़ दिये और अब तुम दूसरों पर निर्बर होना चाहते हो तो पॉलूस उनको कहता है नौकरी पकड़ो जॉब करो काम करो मैं आपको कहना चाहता हूँ परमेश्वर काम को आशीश देता है काम करना परमेश्वर की ओर से है काम करना ओफिस जाना बिजनस करना मतलब कुछ ना कुछ करना अपने हाथों से अपनी बुद्धी का इस्तिमाल करके काम करना, ओफिस जाना, नौकरी करना, सारे सुनने ध्यान से ये परमेश्वर की और से है, और आपका काम परमेश्वर और आपके बीच में बाधा नहीं बन सकता, नहीं बनना चाहिए, नहीं बन सकता, क्योंकि काम परमेश्वर की और से है, परमेश्वर ने काम को बनाया जब उसने मनुष्य को बनाया तो उसे ने कहा अब तु मौझ मस्ती कर जब परमेश्वर ने आदम को बनाया तो कहा क्या कर आदन की वाटिका का ध्यान रख इसलिए काम परमेश्वर की ओर से है तभी तो प्रात्ना करेंगे यहाँ पर क्या प्रात्ना और यह प्रभू मेरे हाथों के काम को आशीश दे अरे कहां से आशीश दे तुम काम तो करते नहीं हो So do not view आप ना अपने बिजनस को या अपनी जॉब को second grade समझ के चलते हैं बहुत लोग कि पास्टर का काम करना बहुत बड़ी बात है नौकरी करना तो उससे low level की बात है और यह सोच ठीक नहीं है अगर काम परमेश्वर ने ठहराया है आप अपनी नौकरी के जरिये क्योंकि बाइबल में लिखा हुए कुलूसियों में पॉलूस फिर सिखाता है थेसलोनियन्स में वो क्या सिखाता है काम करो, नौकरी पकड़ो दूसरों पर निर्भर ना रहो मेहनत करो और क्या कहता है तुमारे जीवन की सारी जरूरते पूरी हो जाएंगी पहली बात दूसरी बात वो कहता है तुम दूसरों को भी देने के लायक बन जाओगे और फिर कुलूशियों में दुबारा से वो सिखाता है वहाँ की विश्वास कलीसिया को क्या सिाता है वो ये सिखाता है ऐसे काम करो, ऐसे नौकरी करो ऐसे बिजनस करो तुम जैसे प्रभू के लिए कर रहे हो इसलिए आप अपने काम को मेहनत के साथ करके इमांदारी के साथ करके वफादारी के साथ करके जूट ना बोलके कि परमेश्वर मैं जूट बोलके छुटी नहीं लूँगा परमेश्वर मैं जान बूच कर सुस्ती के मारे अपने ओफिस में लेट नहीं जाओंगा मैं पांच मिनट पहले जाओंगा और मुझे जो काम दिया गया मैं कुड़-कुड़ आके नहीं करूँगा परमेश्वर और मुझे जो तंखा मिलती है परमेश्वर मैं जानता हूँ ये सारी की सारी तंखा तेरी है तुने मुझे दिया है सब कुछ तेरी महिमा के लिए किया जाए मैं अपना दश्वांच भी दूँगा लेकिन बाकी का 90 प्रतिशत मैं जिम्मेदारी के साथ खर्च करूँगा प्रभू क्यूंकि एक एक रुपया तेरा है तब हम प्रात्ना कर सकते हैं मेरे हाथों के काम को आशीश दे इसलिए आप सबसे पहले अपने आपको सोचें आर यू आ हाड वर्कर? क्या आप दृड़ता से प्रात्ना क्या है? मेरे हाथों के काम को दृड़ कर प्रभू बोलेगा तेरे काम तो है ही नी, तेरे हाथ का काम है ही नी दृड़ मैं के हाथ दूझे, तू पहले कुछ करतो सही सो मैं आपको बस खतम करने वाला हूँ अच्छे से काम करें, सब लोग सब लोग सुन रहे है जहां जहां नौकरी करते हो, अच्छे से नौकरी करो इमानदारी से नौकरी करो, मेहनत से नौकरी करो कुड़कुडा के नौकरी मत करो ये सोच के नौकरी करो इस नौकरी के जरीय से मैं खुदा के नाम को महिमा पहुंचा रहा हूँ और ये सोच के काम करो कि आप दो नौकरियां कर रहे हो दो नौकरियां कौन सी नौकरी पहली जो दफ्तर में करते हो दूसरी उसी नौकरी के रहते रहते उस नौकरी के साथ साथ परमेश्वर के लिए काम करें दूसरे लोगों में मसीही लोगों में ये एक बहुत बड़ा अंतर है कि हम खुदा की सेवा सारे लोगों को नौकरी छोड़ने की बुलाहट नहीं है और ऐसा भी नहीं है कि जिन लोगों को उसने नौकरी छोड़ने के लिए बोल दिया जैसा कि मुझे बोला 2011-2012 में खुदा ने मुझे बोला जोई नौकरी छोड़ दे सब लोगों की वो बुलाहट नहीं है और उसका मतलब ये भी नहीं है कि जोई पास्टर को बोला इसका मतलब शायद जोई पास्टर खुदा का ज़्यादा प्यारा होगा नहीं आप भी उतने ही प्यारे हैं सबको अलग-अलग बस उसने काम दिया है इसलिए मेहनत भी मैं चाहता हूँ कि सत्संग में आने वाले लोग ना हाड वरकिंग लोग हूँ मेहनत करने वाले लोग हूँ तब आप प्रात्ना करेंगे परमेश्वर हमारे हाथों के काम को आशीश दे तब आप जो अपने ऑफिस में करेंगे खुदा आपको आशीश देगा आपको आगे बढ़ाएगा इस प्रकार आपने देखा कि ये सचाईयां जो हमने देखी कि अच्छी तरह से जी हुई जिंदकी क्या करती है सारे बोलने पहले परमेश्वर की महानता को मानती है, दूसरा परमेश्वर की पवित्रता को मानती है, तीसरा नम्रता दिखाती है और ये सच्चाईयां हमारे बारे में और परमेश्वर के बारे में इस प्रकार हमारे जीवन को बदल देती है किस प्रकार, कि हम उस स्वर्ग्य बुद्धी की कामना करते हैं, जो सब लोग पढ़ सकते हैं अकचली मेरे साbbe, सब पढ़े करते हैं, जो अपने जीवन के दिन किनने से आती हैं, यह हमारी मान्सिक dysit है, बुद्धी, हमारा मन वो बदल देता है, दूसरा, सब पढ़े, हम उस आंतरिक त्रिप्ति की कामना करते हैं जो परमेश्वर के अनंत प्रेम से आती हैं हम अपने जीवन में परमेश्वर के महान कामों को देखने की कामना करते हैं इसका क्या मतलब देखा था परमेश्वर कर मेरी जिंदगी में जो तू कर रहा है मुझे हिस्सा बना तेरे उस काम का जो इस संसार में तू कर रहा है अदबुत काम कर परमेश्वर तू अदबुत परमेश्वर है किस प्रकार आपने देखा हमारा मन बदल जाता है हमारी भावनात्मक स्थिति हमारा दिल हमारा अंदर से जो हम है वो बदल जाता है किस प्रकार हमारा आत्मिक जीवन या हमारा सेवकाई का जीवन बदल जाता है किस प्रकार हमारा परिवारिक जीवन बदल जाता है और किस प धन्यवाद हो